जय हिंद दोस्तों, मैं RINKU SINGH आपके अपने YouTube channel VAP STUDY POINT पर हार्दिक स्वागत करता हूं। जैसे कि आप सभी बच्चों को पता है कि इस बार गवर्नमेंट ने हाई स्कूल वाले बच्चों को प्रमोट कर दिया है और जो बच्चे हाई स्कूल से अब 11th में आ गए हैं उन्हें 11th का जो 11th का कोर्स है उसे पढ़ने की ज़रूरत पड़ेगी। तो हम इसी को सोचते हुए हमने जो 11th क्लास का जो एकेडमिक मैथ है उसे पढ़ाने का निर्णय लिया है और हम जो NCERT की बुक है उसके क्वेश्चंस कराएंगे और उसी के आज एक एक्सरसाइज जो है फर्स्ट एक्सरसाइज कराएंगे, यानी कि सेट, SET THEORY जो है उसमें दे रखा है फर्स्ट चैप्टर, हम उसे पढ़ेंगे। SET THEORY क्या है और SET THEORY में मतलब किस तरीके से उसे डिवाइड किया है उनसे पढ़ेंगे। ठीक है, तो हम देखते हैं सेट क्या है। हमने लिखा है सेट की डेफिनेशन लिख दी है वहाँ, a well defined collection is called set. यहाँ वेल डिफाइंड का मीन समझेंगे। वेल डिफाइंड मीन्स होता है डेफिनेट एंड डिस्टिंक्ट, मतलब डेफिनेट होना चाहिए और डिस्टिंक्ट होने चाहिए जो हमारे लेटर्स होंगे, जो मेंबर्स होंगे हमारे। अब यहाँ देखा हमने एग्जांपल लिखा है सेट का, ए, ए एक जो सेट को रिप्रेजेंट कर रहा है, ये एलिमेंट जो हैं इसके मेंबर को रिप्रेजेंट कर रहे हैं, इसके अंदर जो सेट के अंदर हैं। तो ये लिखा हमने A is equal to A E I O U. तो इसे सेपरेट करके लिखेंगे, अभी आगे हम पढ़ेंगे तो समझेंगे। इसके बाद में इसमें नोट है, sets are generally denoted by capital letters A B. जो इंग्लिश के अल्फ़ाबेट्स होते हैं उनके जो कैपिटल लेटर्स से डिनोट करते हैं A B Y Z E T C. फिर इसके बाद है जिसके एलिमेंट होंगे सेट के, तो उन्हें हम डिनोट करेंगे स्मॉल लेटर से, जैसे कि यहाँ लिखा A comma B dash dash Y Z E T C है। फिर इसके बाद है object element members of a set are synonyms terms होते हैं, मतलब अगर कहीं मेंबर लिखा हो या ऑब्जेक्ट लिखा हो या एलिमेंट लिखा हो एक ही बात होगी। इसके बाद में हम लिखेंगे जो सेट को किस प्रकार से डिवाइड किया गया है, जो कितने मेथड्स हैं सेट को रिप्रेजेंट करने के। जो सेट में हम सेट को दो तरीके से रिप्रेजेंट कर सकते हैं, यानी कि दो मेथड हैं सेट को रिप्रेजेंट करने के। नंबर एक लिखा हुआ है, पहले तो मैं बता देता हूँ कौन कौन से मेथड है। रोस्टर टेबुलर मेथड बोलते हैं, रोस्टर या फिर हम रोस्टर और टेबुलर मेथड है, सेट बिल्डर मेथड है। तो हमारा रोस्टर, जो रोस्टर और टेबुलर मेथड में कैसे लिखेंगे, क्या कैसे करेंगे, हमने लिखा यहाँ समझाया है। In this method element of set are listed separated by comma enclosed within braces. इसे ब्रेकेस, ब्रेसेस बोलते हैं, इसे करली ब्रैकेट भी कह सकते हैं, इसे जो हम करली ब्रैकेट भी बोल देते हैं, करली ब्रैकेट भी बोल देते हैं इसे। फिर मैंने एग्जांपल लिखा है इसका, जैसे टेबुलर मेथड में या रोस्टर फॉर्म में जो हम किस प्रकार से मतलब कि एलिमेंटों को सेपरेट करेंगे, किस तरीके से लिखेंगे, हमने एग्जांपल के माध्यम से समझेंगे। The collection of vowels of English alphabet is a set. ये सेट है, मैंने सेट की डेफिनेशन भी लिखवाई थी, वेल डिफाइंड होना चाहिए। तो देखो ये भी समझा देता हूँ, वेल डिफाइंड, वेल डिफाइंड टर्म लिखवाई थी, तो वेल डिफाइंड का, वेल डिफाइंड का जो मीनिंग मैंने लिखवाया था, लिखवाया था डिस्टिंक्ट होना चाहिए और डेफिनेट होना चाहिए। ये देख सकते हैं आप डेफिनेट है because number of vowels are 5, इनकी संख्या जो 5 है, और डिस्टिंक्ट भी देख रहे हैं, डेफिनेट भी देख रहे हैं। देखो ये लिखा है जो सेपरेटेड बाय एनक्लोज लिस्टेड किए जाते हैं, लिस्टेड कर रखे हैं, और सेपरेटेड बाय कॉमा, ये कॉमा से सेपरेट कर रखे हैं, और विद इन ब्रेसेस, ये ब्रैकेट के करली ब्रैकेट के अंदर भी हमने लिखे हैं। इसके बाद में हम लिखेंगे सेट बिल्डर मेथड। अब हम सेट बिल्डर फॉर्म पढ़ेंगे, जो सेकंड इसका जो टाइप है रिप्रेजेंट करने का। देखो सेट बिल्डर फॉर्म, जो सेट बिल्डर फॉर्म या मेथड एक ही बात होती है। हमने लिखा in this method set is described by, by x such that P x hold for x and read as x is the all x such that P x hold. तो हमने लिखा, ये भी हमने लिखा था रोस्टर फॉर्म में या टेबलर फॉर्म में लिखा था, A is equal to A E I O U. तो हम इसे कैसे लिखेंगे सेट बिल्डर फॉर्म में, देखेंगे। A is equal to x such that, such that का सिंबल ये भी होता है, और सच दैट को हम इस तरीके से रिप्रेजेंट कर सकते हैं। यहाँ इसे, इसे भी ऑब्लिक से भी हम रिप्रेजेंट कर सकते हैं, सीधा होना चाहिए, लेकिन ऑब्लिक का, ऑब्लिक का थोड़ा सा इस तरह से होता है, ये इस तरीके से होगा सीधा। तो हम लिखेंगे x such that x is a vowel, x is a vowel of English, English alphabet. ठीक है, अब हमने लिख दिया इसे सेट बिल्डर फॉर्म में। अब एक्स हमने लिख दिया, सेट कैसा है, एक्स जो है, x, x is a vowels, vowels है, वोवेल्स ऑफ इंग्लिश अल्फ़ाबेट्स। ठीक है बच्चों, अब इसके बाद में हम देखेंगे कुछ और पॉइंट्स इसके नोट करेंगे। तो हम कुछ जो नोट्स हैं इसके सेट्स में, तो इसे इनके बारे में पढ़ेंगे, क्या नोट्स हैं, मतलब क्या पॉइंट्स हैं, इंपॉर्टेंट पॉइंट्स। तो मैंने लिखा if A is the element of set A we say that A belong to A. इसका मतलब होता है belongs to, symbol epsilon stand for belongs to. यहाँ मैंने लिख भी दिया है, आप इसे नोट्स कर सकते हैं, नोट्स बना सकते हैं जो आगे के लिए तुम्हारे काम आ जाएंगे। फिर सेकंड पॉइंट है if A is not the element of set A we say that A does not belong to A. Symbol does not belong to, ये जो एप्सिलॉन का सिंबल है जो हमने इसे काट रखा है बीच में से, तो ये स्टैंड करेगा डज नॉट बिलोंग टू। फिर हमारा थर्ड पॉइंट है the order in which elements are written has no difference, मतलब ऑर्डर जो डिफरेंस नहीं करता है, इससे कोई भी हमारा इफेक्टेड नहीं होगा। The set the repetition of elements has no effect, तो एलिमेंट का रिपीटिशन है उससे भी हमारे सेट पे कोई इफेक्ट नहीं होगा। मैं एग्जांपल यहाँ लिख देता हूँ इसका।
ये एग्जाम्पल यहीं लिख रहा हूँ, एग्जाम्पल है हमारा जैसे A is equal to A E I O U और हमारा B is equal to E E I O U ऐसे लिख दिया हमने, ई आई ओ यू ए रह गया ए। तो बच्चों तो देखो यहाँ ऑर्डर, इसका जो ऑर्डर चेंज होगा, लेकिन ये सेट दोनों सेट इक्वल होंगे क्योंकि हमने पहले लिखवा दिया the order in which elements are written has no difference, कोई भी डिफरेंस नहीं होता। तो हम इसे ऐसे लिख सकते हैं A, A and B are the same set, A and B are the same set. ठीक है, आप इसे नोट भी कर सकते हैं, ये एग्जाम्पल लिख दिया मैंने इसके अंदर। ठीक है, इसके बाद मैंने लिखा है the repetition of element has no effect. फिर इसके बाद देखते हैं, इसका भी एग्जाम्पल इसे इसी के माध्यम से समझेंगे। Suppose A is equal to A E I O U है और बी हमारा A comma A I E comma E comma I comma O comma U comma U. तो अभी हम ये कहेंगे कि A and B are the same sets. ठीक है, इसके बाद हम इसके बाद हम कुछ जनरल केस हैं जो सेट को किस तरीके से डिनोट करेंगे, जनरल सिंबल हैं उनके सेट को लिख देते हैं, फिर उसके बाद में एक्सरसाइज फर्स्ट करेंगे इसकी। हमने यहाँ कुछ इंपॉर्टेंट सेट्स के जो एग्जाम्पल हैं वे लिखे हैं पर्टिकुलर केस में। जो आर है हमारा आर, इसे हम सच दैट ऑलरेडी बता चुके हैं। जब हमने लिखा था, हमने सेट बिल्डर फॉर्म में इसका जो जो सिंबल है इसे हम बता चुके हैं, सच दैट रीड करते हैं। The set of real numbers Q such that the set of rational numbers है। जेड हमारा डिनोट करेगा the set of integer, N denote करेगा the set of natural numbers, और क्यू हमारा डिनोट कर देगा Q positive the set of, ये निगेटिव लिख दिया है, निगेटिव करेंगे तो निगेटिव यहाँ लिख देंगे, the set of negative rational number. Z positive है तो the set of negative integer लिखा है फिर यहाँ भी, तो यहाँ भी निगेटिव कर देंगे। The set of complex number है सी। अगर मैं पॉजिटिव लिखें इसे क्यों पॉजिटिव करूँगा तो मैं इसे लिखूँगा the, the set of पॉजिटिव इंटीजर। ठीक है, मैं थोड़ा सा इन्हें बता देता हूँ इस सेट को कैसे लिखेंगे। जैसे सेट रियल नंबर है, इसमें हम किस प्रकार के एलिमेंट लिखेंगे। ऑलरेडी बुक्स में लिखा होगा the collection of rational irrational number is called real number, लेकिन हम एक पर्टिकुलर डेफिनेशन बनाएंगे इसकी। हम लिखेंगे x is that x square less than less than और इक्वल टू जीरो। कोई भी ऐसा नंबर जिसको हम स्क्वायर करें या तो लेस आएगा जीरो से, जीरो के इक्वल आएगा, वो हमारा रियल नंबर के अंतर्गत आएगा। और इसकी एक डेफिनेशन मैं बता रहा हूँ oral, the set of collection, the collection of rational number and irrational number is called real number. इसकी एक डेफिनेशन ये भी है, इसे भी आप नोट कर सकते हैं। The set of rational number इस तरीके से लिखेंगे, जैसे क्यू है पी अपॉन क्यू वेहर, ये ये सिंबल कभी मैथ में वेहर को डिनोट करता है, कोमा को भी डिनोट करेगा और वेहर को भी। तो इसे लिखेंगे Q not equal to zero. लिखा था सेट ऑफ इंटीजर, तो इसे भी आप जानते ही होंगे, पार्टिकुलर केस में लिख देता हूँ। ये zero one two dot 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 dot, यानी कि ये इनफाइनाइट टाइम तक इंक्रीज होता जा रहा है। अगर इधर के लिखेंगे minus one minus two dot dot dot, तो यहाँ लेफ्ट साइड में जो डिक्रीज हो जा रहा है, कंटिन्यू कंटिन्यू डिक्रीजिंग हो रहा है। अगर इसकी बात करेंगे सेट ऑफ नेचुरल नंबर को, तो छोटे बच्चे भी जानते हैं, जैसे वन वन से स्टार्ट होने वाले सभी नंबर नेचुरल नंबर के अंतर्गत आएंगे। One two three four dot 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 infinite time तक ये जा रहे हैं, लेकिन हम इनफाइनाइट लिखते नहीं हैं। ये डॉट जो इनफाइनाइट को रिप्रेजेंट करेगा और डॉट डॉट लिखा जा रहा है। The set of negative rational number, तो हम set of negative rational number इस प्रकार से डिनोट कर सकते हैं, Q is equal to P upon Q, यहाँ माइनस लगा देंगे और फिर हमारी कंडीशन ये रहेगी जो हमारा डेनोमिनेटर है क्यू वो हमारा जीरो का इक्वल नहीं होना चाहिए। इस केस में अगर जीरो इक्वल जीरो रख दिया, Q is equal to zero रख दिया तो इनफाइनाइट हो जाएगा, जिसे हम डिफाइन नहीं कर सकते। अगर मैं बात करूँ जैसे वन अपॉन जीरो लिख दिया, ये रेशनल नंबर होगा नहीं, क्योंकि इसे हम डिफाइन नहीं कर सकते। अगर इसकी बात करेंगे तो हम इसे ऐसे लिखेंगे इनफाइनाइट, जो कि हम कभी भी डिफाइन नहीं कर सकते। Z the set of negative integer है, तो निगेटिव इंटीजर का जो सेट है इस तरीके से लिखेंगे। अब निगेटिव इंटीजर तो जीरो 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 ना तो पॉजिटिव है ना ही निगेटिव इंटीजर होता है, तो जीरो को रिमूव करेंगे यहाँ। लेकिन अगर सेट करेंगे तो जीरो को इंक्लूड कर लेते हैं। जब अगर इंटीजर की बात करेंगे तो हमारा जो जीरो को भी इंक्लूड करते हैं, अगर निगेटिव की बात करें जीरो ना तो निगेटिव इंटीजर है ना ही पॉजिटिव इंटीजर के अंतर्गत आता है। ये पॉइंट बहुत इंपॉर्टेंट है।
जैसे minus one, minus two, minus three dot dot, ये हमारा the set of negative integer होगा। C the set of complex number किस प्रकार से रिप्रेजेंट करेंगे, ये है C is equal to A plus I B, ये हमारा सेट ऑफ कॉम्प्लेक्स नंबर होगा। अगर इस, इस फॉर्म में कोई भी हमारा नंबर लिखा होगा, आई हमारा ये योटा बोलते हैं, तो जब हम कॉम्प्लेक्स नंबर पढ़ेंगे तब उसमें हम बताएंगे, योटा बोलते हैं उसे। क्यों the set of positive integer है, इसे हम इसे इस प्रकार से इसे हम इस प्रकार से रिप्रेजेंट करेंगे, P upon Q, Q not equal zero, और जो हमारा पॉजिटिव होगा, ये टर्म हमारी पॉजिटिव आएगी, निगेटिव नहीं आएगी, इसलिए हमने यहाँ पॉजिटिव लिखा है इसे। आप इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। इसके बाद हम एक्सरसाइज के क्वेश्चन सोल्व करेंगे वन बाय वन करके। अब हम क्वेश्चन नंबर फर्स्ट के जो ऑप्शन है उन्हें सोल्व करेंगे। क्वेश्चन फर्स्ट क्या पहले समझ लेते हैं। लिखा which of the following following a set, है ना, फॉलोइंग सेट लिखा हुआ है, following are set, which of the following are set लिखा हुआ है। इसमें देखेंगे क्वेश्चन में ये, हमारे ऑप्शन दिए हैं, the collection of all the month of a year beginning with letter J, ये सही है, ये लेट ये क्या होगा हमारा सेट होगा, क्योंकि हम काउंट कर सकते हैं जैसे स्टार्ट होने वाले का जो कलेक्शन है इसे ऐसे लिखेंगे आंसर इसका, यहाँ जगह कम है तो इसलिए मैं यहीं लिख दे रहा हूँ। ए को हम इस तरीके से लिखेंगे, जैसे आप देखेंगे जनवरी, फरवरी, मार्च, अप्रैल, मई, जून, तो एक तो हमारा क्या होगा जनवरी होगा, शॉर्ट में लिख रहा हूँ, जनवरी, जून, जुलाई, अगस्त, सितंबर, अक्टूबर, नवंबर, दिसंबर। तो हमारे तीन ही हैं जो जैसे स्टार्ट हो रहे हैं। फिर से क्वेश्चन समझ लेते हैं एक बार। The collection of all the months of a year beginning with the with letter J is equal to, ये लिखा जनवरी, जून, जुलाई, तो हम और कोई तो नहीं होता, अगर होता है भी है तो आप लिख सकते हैं इसके अंतर्गत, वैसे होता नहीं कोई और। इसके बाद ऑप्शन सेकंड को देखेंगे, the collection of the most talented writer of India, it is not a set because here no scale to measure talented word, word talented. ठीक है बच्चे, यहाँ टैलेंटेड को जो टैलेंट को मेजर करने का कोई भी स्केल नहीं है, कोई पैमाना हमें नहीं दिया गया कि हम टैलेंटेड वर्ड को मेजर कर लें, क्योंकि टैलेंटेड कई तरीके से होते हैं, तो टैलेंटेड का कोई स्केल नहीं है। और टैलेंटेड क्या कैसा वर्ड है हमारा, ये अब्स्ट्रैक्ट वर्ड है। अब्स्ट्रैक्ट वर्ड, जो अब्स्ट्रैक्ट वर्ड हो गए हमारे, वे हमारे अब्स्ट्रैक्ट वर्ड जो भी अब्स्ट्रैक्ट वर्ड होंगे हमारे सेट के अंतर्गत नहीं आएंगे। ठीक है, ये सेट नहीं है।
इसके बाद हमें बस टिक करना था इसमें, लेकिन मैं फिर भी बता के चल रहा हूँ मैं। A team of best cricket batsman of the world, फिर यहाँ क्या आया, अब्स्ट्रैक्ट शब्द आ गया बेस्ट। फिर यहाँ भी कोई स्केल नहीं है जो हम मेजर कर लें बेस्ट को, जो वर्ल्ड के जो बेस्ट मैन है, तो इसे ये भी हमारा सेट नहीं है। इसके बाद देखेंगे the collection of all boy in your class, हाँ ये बिल्कुल सेट होगा क्योंकि तुम अपनी क्लास में जितने भी बच्चे हैं उन्हें काउंट कर सकते हैं, तो ये हमारा सेट है। ठीक है, the collection of all natural number less than hundred, तुम इन्हें भी काउंट कर सकते हो। इन्हें भी काउंट करेंगे तो देखेंगे हमारे सेट नेचुरल नंबर इस तरीके से लिखा हुआ है। मैं इसे तुम्हें सेट बिल्डर फॉर्म में लिख देता हूँ। अगर सेट बिल्डर फॉर्म में लिखेंगे तो हो जाएगा x x is that x is a natural number, natural number less than hundred. आप काउंट भी कर सकते हैं हंड्रेड से कम कितने नेचुरल नंबर हैं, नाइन्टी एट होंगी क्योंकि जीरो नेचुरल नंबर के अंतर्गत नहीं आती है। ठीक है, इसके बाद में अगर देखेंगे तो ये भी हमारा क्या हुआ, ये भी हमारा सेट हुआ। एक collection of novels written by, written by, एक collection novel written by, written by, सही लिख रहा था पहले, written by writer Munshi Premchand. हाँ ये भी हमारा सेट होगा क्योंकि कोई भी लेखक है उसने कितने हमारे नॉवेल्स लिखे हैं काउंट कर सकते हैं। आप भी काउंट कर सकते हैं, अगर आपने अभी तक मैथ्स की कितनी बुकें पढ़ी हैं आप काउंट कर सकते हैं। तो देखें द कलेक्ट, ये लिखा है the collection of all even, even nature even integer है द कलेक्शन, ये छूट गया, द कलेक्शन है the collection of all even integer. आप इसे मतलब ये सेट है क्योंकि इसे हम रिप्रेजेंट कर सकते हैं, क्योंकि ऐसा हमारे हम लिख सकते हैं इसे, ये रहा ए इज इक्वल टू, हमें इवन इंटीजर बताना है तो इसे लिखेंगे हम जैसे minus two dot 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 two dot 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 infinite time तक जा रहे हैं, तो हमारे इवन क्या हैं, इंटीजर हैं। हमें इवन बताना ना कि ऑड और सॉरी इवन बताना था। हाँ भी नहीं है ये, ये है हमारे the collection of questions in this, in this chapter, ये चैप्टर लिखा हुआ है इन दिस चैप्टर, तो आप क्वेश्चन भी काउंट कर सकते हैं। आई थिंक क्वेश्चन है तुम्हारे सिक्स क्वेश्चन है। फिर हमारा दे रखा लास्ट एग्जाम्पल है एक collection of most dangerous animals of the world. देखो फिर आगा मोस्ट डेंजरस, तो हम डेंजरस की कोई, हाँ मोस्ट डेंजरस का हमारे पास कोई स्केल नहीं है जो मोस्ट डेंजरस को हम मेजर कर लेंगे, तो ये भी हमारा सेट नहीं है। एक बार और मैं देख लेता हूँ कोई हमने गलत तो नहीं किया। The collection of all all the month of year beginning with letter J, ये भी हमारा सेट है, बिल्कुल सही है। ये हमारा collection of the most talented most talented writer, ये ये हमारा सेट नहीं है। और ना ही बेस्ट क्रिकेट वाला भी हमारा सेट नहीं होगा, क्योंकि ये हमारा एब्स्ट्रैक्ट जो वर्ड है। The collection of all boy in year class, ये भी बिल्कुल काउंट कर सकते हैं। All natural number less than, ये भी कर सकते हैं। नॉवल भी, ये भी हमारा है। The collection of all even integer, ये भी लिख सकते हैं। The collection of question in this chapter, ये भी हमारा सेट होगा। इसके बाद में हम करेंगे क्वेश्चन नंबर सेकंड, आप इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। अब हम क्वेश्चन नंबर सेकंड देखते हैं। इसमें लिखा let A is equal to कोई गिवन, मतलब कोई गिवन सेट गिवन है, A is equal to this, insert the follow, insert the appropriate symbol epsilon और डज नॉट एप्सिलॉन या belong to, does not belong to, हमने ऑलरेडी लिखवा दिया इसका। तो इन ब्लैंक तो हमें बताना है कि फाइव सेट ए में बिलोंग कर रहा है नहीं कर रहा, आप देख के बताना है। ये रहा फाइव, ये रहा, तो क्या हो जाएगा, ये बिलोंग आ जाएगा। सेकंड पार्ट में एट है कोई सेट में नहीं है ना, तो इसे क्या लिखेंगे, does not belong to A. Third zero, zero है, जीरो भी नहीं है, तो क्या है जीरो, इसे पढ़ेंगे zero does not belong to set A. अब फोर्थ पार्ट देखेंगे, क्वेश्चन नंबर फोर्थ पार्ट, मतलब फोर्थ पार्ट में देखेंगे फोर क्या सेट ए में है, तो इसे क्या लिखेंगे, four belong to set A. Fifth part में टू है सेट ए में है, तो क्या लिखेंगे इसे, two belong to set A. और हमारा सिक्स्थ पार्ट है टेन, क्या इस सेट में ए में है, नहीं है ना, तो इसे क्या लिखेंगे, ten does not belong to A, तो इसे सिंबल है does not belong to A. अब हम क्वेश्चन नंबर थर्ड की बात करेंगे और इसमें जो पार्ट है उन्हें सोल्व करेंगे वन बाय वन करके। आप इसका ऊपरले वाला जो हमने क्वेश्चन नंबर सेकंड को, इसका आप इन्हें स्क्रीनशॉट ले लीजिए, ठीक है। क्वेश्चन नंबर थर्ड के हमारे तीन पार्ट लिखे हुए हैं स्क्रीन पे, तो आप स्क्रीन पे देखेंगे तो ये फर्स्ट पार्ट है, तो इसे लिखा पहले क्वेश्चन समझ लेते हैं। Write write the following sets in roster form. Roster form या रोस्टर मेथड हमने पहले ही बता दिया जब लिखवाए थे। टाइप जो है सेट को रिप्रेजेंट करने के दो टाइप होते हैं, एक रोस्टर फॉर्म होती है, एक सेट सेट बिल्डर फॉर्म होती है। अब हम देखेंगे इसे लिखना, हमें इसे लिखना है रोस्टर फॉर्म में। रोस्टर फॉर्म बोल दो या हमारा टेबुलर फॉर्म बोल दो, एक ही बात होता है। ये ऑलरेडी किसमें हमारे लिखे हुए हैं, ये हमारे सेट बिल्डर फॉर्म में लिखे हुए हैं। तो देखते हैं फर्स्ट का, फर्स्ट पार्ट का जो आंसर होगा हमारा, ए is equal to ये लिखा हुआ है x such that x is an integer and जो कंडीशन दे रखी है ये कंडीशन को सेटिस्फाई भी करना चाहिए and greater than minus three and less than seven. तो ये देखेंगे माइनस थ्री से ग्रेटर कौन सा नंबर, कौन सा इंटीजर है और सेवन से लेस का जो सेवन, सेवन से जो लेस इंटीजर है उनका जो कलेक्शन है हमारा ए में आएगा। अब देखेंगे कैसे लिखेंगे ए, अब माइनस थ्री से जो ग्रेटर है तो माइनस टू होगा और फिर होगा माइनस वन, इंटीजर है और जीरो भी इंटीजर है। अगर इवन और ऑड की बात करते तो हम जीरो को नहीं लिखते, लेकिन इसने ओनली इंटीजर की बात करी है तो यहाँ हो जाएगा वन टू थ्री फोर फाइव और सिक्स तक लिख देंगे। अब आप देख सकते हैं जो सिक्स है लेस देन सेवन है और जो माइनस थ्री से ये ग्रेटर है माइनस टू, तो इनके बीच में जो हमारे आए नंबर इन्हीं के तो कलेक्शन है माइनस टू से लेकर सिक्स तक हमारे नंबर आएंगे। इसके साथ हम करेंगे सेकंड पार्ट को सोल्व। और हाँ, इस बात का विशेषकर ध्यान रखिए, अगर आपकी कोई Quary है तो आप हमें कमेंट में करके बता सकते हैं, हम उसका जो है आंसर आपके कमेंट में लिख देंगे। और हमारे VAP STUDY POINT के नाम से हमने टेलीग्राम बना रखा, टेलीग्राम सॉरी टेलीग्राम हमने VAP STUDY POINT के नाम से चैनल बना रखा है, वहाँ भी आप कमेंट करके बता सकते हैं। अब देखेंगे सेकंड पार्ट, हम क्वेश्चन नंबर थर्ड का सेकंड पार्ट देखने जा रहे हैं। B is equal to x, x such that x is a natural number less than six. आप इसे इजीली कर सकते हैं सेकंड पार्ट को। B natural number less than, तो नेचुरल नंबर स्टार्ट होते हैं वन से, तो लिख दो वन टू थ्री फोर फाइव और सिक्स को हम रहने देंगे क्योंकि सिक्स से लेस देन की बात कर रहा। अब हम थर्ड पार्ट देखेंगे इसका, क्वेश्चन नंबर थर्ड का। C is equal to x such that x is the two digit, x is two digit natural number. फिर हमारी कंडीशन दे रखी है such that the sum of it is digit eight, उसका सम एट होना चाहिए। अब इस क्वेश्चन थोड़ा सा समझने के मतलब इसे अंडरस्टैंडिंग है, इसमें थोड़े से समझना है हमें। अब देखेंगे third part, C is equal to, अब टू डिजिट नंबर लिखना स्टार्ट करते हैं। ये रहा सेवनटीन, देखो इसका सम जो होगा इन दोनों नंबरों का सम है, ये भी समझ लेगा वन प्लस सेवन, ये कह रहा क्वेश्चन में कि इनका सम क्या होना चाहिए, एट होना चाहिए, तो इस इनका सम एट है। ऐसे ही मैं सबको बताऊंगा। अब इसके बाद में देखो, खुद ही देखो तो क्या आएगा, वन सेवन लिख दिया, आप क्या लिख सकते हैं, टू सिक्स लिख सकते हैं। अब इसके बाद में क्या लिख सकते हैं, थ्री फाइव लिख सकते हैं। देख लो सम एट आएगा, टू डिजिट है। अब क्या लिख सकते हैं, फोर फोर, इनका भी सम इतना ही आएगा। अब क्या लिख सकते हैं, फाइव थ्री, सॉरी ये फाइव फिफ्टी थ्री है, फिफ्टी थ्री, ठीक है। अब हम क्या लिख सकते हैं, सिक्सटी टू, और क्या लिख सकते हैं, सेवेंटी वन, और क्या लिख सकते हैं, एट्टी।
ठीक है बच्चों, अगर कोई, अगर आपको लग रहा है कि इसमें कोई और रह गया तो आप हमें कमेंट करके बता सकते हैं और आप उसमें लिख भी सकते हैं आंसर में। देखो इसका सम कितना एट है, इसका सम भी एट है, टू सिक्स का सम अगर टू और टू प्लस सिक्स करेंगे तो एट आएगा, थ्री फाइव का सम भी एट है, फोर फोर का भी, फिर थ्री का भी। अब हमने देखा फोर फोर के बाद में कोई हमारा वो नहीं होगा, फिर हम क्या करते हैं, इसके लिए लिखने का आसान तरीका होता है कि हम रिवर्स, रिवर्स चल देते हैं। अगर मैं फोर्टी फोर लिख दूँ, आप देखेंगे अगर यहाँ फाइव, फाइव के बाद कुछ आ नहीं रहा, मतलब फोर, ऐसा कोई नंबर नहीं आ रहा जिसका ये सेम आ रहा है डिजिट। अब हम देखेंगे, हमने कहा इसके बाद रिवर्स कर देंगे जब सेम डिजिट आ जाए दोनों। तो अगर ये रहा फिफ्टी थ्री का, मैंने रिवर्स कर दिया, ये रहा थर्टी फाइव, फिफ्टी थ्री का रिवर्स है, ये ट्वेंटी सिक्स का रिवर्स क्या है सिक्सटी टू है, सेवनटीन का रिवर्स सेवेंटी वन है। अब तुम, अब ये क्या हो गया सर, हम अब अगर आप रिवर्स की बात करें तो जीरो एट भी होना चाहिए। बच्चों ये जीरो एट जो है हमारा टू डिजिट नंबर नहीं है, ये वन डिजिट नंबर है, इसका हमें ध्यान रखना है। इसके बाद में हम इसके बाद में हम इसके जो और पार्ट करेंगे, आप इतने इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। हम क्वेश्चन नंबर थर्ड के रिमेनिंग पार्ट सॉल्व करेंगे। ये क्वेश्चन नंबर थर्ड का जो फोर्थ पार्ट है, ये लिखा D is equal to X X such that X is a prime number which is divisor of sixty. मतलब हमें प्राइम नंबर के ऐसे प्राइम नंबर बता रहे हैं जो सिक्सटी को डिवाइड करते हैं। और प्राइम नंबर क्या है, वे दो नंबर होते हैं, मतलब जिनके दो केवल केवल दो फैक्टर हो सकते हैं, वे प्राइम, वे नंबर जिनके केवल और केवल दो फैक्टर हो सकते हैं वे प्राइम नंबर के अंतर्गत आते हैं। ठीक है, एक तो खुद होना चाहिए और एक उसका वन होना चाहिए, इससे अलग नहीं होना चाहिए इसके फैक्टर हैं। इसके बाद में देखेंगे, इसके पहले सॉल्यूशन लिख लेते हैं। सॉल्यूशन फोर्थ पार्ट का कर रहे हैं, तो हम लिखेंगे डी इज इक्वल टू, तो हमें प्राइम नंबर देखने हैं, वन ना तो प्राइम है, ऐसे कह सकते हैं ना तो वन प्राइम है ना ही हमारा इवन नंबर है। ठीक है, अब देखेंगे तो टू है, टू हमारा सबसे छोटा प्राइम नंबर है, टू से डिवाइड हो रहा बिल्कुल। उसके बाद में थ्री आएगा, थ्री से डिवाइड हो रहा बिल्कुल हो रहा। अब कहेंगे सर ये तो फोर से भी डिवाइड हो रहा, हाँ बिल्कुल हो रहा, लेकिन मुझे फोर के फैक्टर करेंगे तो इसके कितने फैक्टर आएंगे, टू, एक तो वन लिखेंगे, वन टू टू फोर, ये फैक्टर आ रहे हैं इसके। ठीक है, ये फैक्टर इसके तीन फैक्टर आ रहे हैं, जबकि हमने क्या लगाया था प्राइम नंबर क्या होते हैं जिन्हें केवल केवल दो फैक्टर हो, एक तो खुद हो और एक वन, लेकिन यहाँ टू आ रहा है इसका फैक्टर, तो ये प्राइम नंबर नहीं है, इसका हमें ध्यान रखना है। टू थ्री और फिर फोर भी, फोर से भी डिवाइड हो रहा, फाइव से भी डिवाइड हो रहा, तो फाइव भी है, क्योंकि फाइव के हम और फैक्टर नहीं कर सकते। इसके बाद में देखेंगे सिक्स से भी हो रहा, सिक्स के जो फैक्टर हो जाएंगे टू थ्री, ये भी हमारा प्राइम नंबर नहीं है, ठीक है। फिर देखेंगे हम इसके बाद में और नंबर देखेंगे, काउंट करेंगे, सिक्स से भी हो रहा, टेन से भी हो रहा, लेकिन टेन के फैक्टर हो जाएंगे। तो हमारा ये फाइव जो लास्ट नंबर है, इससे अलग इसके कोई प्राइम फैक्टर नहीं होंगे। फिर हमारा है fifth part, E is equal to the set of all letters in the word trigonometry. तो हमें ई में जो ट्रिगोनोमेट्री में जो हमारे वर्ड हैं उनका सेट बनाना है। एक तो टी आएगा, एक आर आएगा, एक आई आएगा, एक जी आएगा, एक ओ आएगा, एक एन आ जाएगा और हमारा एम आएगा, ठीक है। अब एम आएगा, अब कहेंगे कि सर एम से पहले तो ओ है, लेकिन मैंने लिखवा दिया था कि रिपीटेशन से कोई हमारा इफेक्ट नहीं पड़ता। अगर हम ओ भी लिख देंगे तब भी हमारा सेट सेम होगा, और अगर और एक बार लिखेंगे तब भी सेट सेम होगा। उसके बाद में ई है, आप ये रहा ई, और टी हमने पहले ही लिख लिया है, और आर भी पहले लिख लिया, और वाई आएगा, ठीक है। हमारा इसका सेट हो जाएगा, रोस्टर फॉर्म में लिख दिया है हमने। अब सिक्स पार्ट देखेंगे, F is equal to the set of all letter in the world, in the word, sorry word better. तो आप देखेंगे इसमें कितने लेटर लग के बनाए, एक, एक यह है बी, ई दो, टी तीन, ई ऑलरेडी रिपीट हो गया, आर, यानी कि चार नंबर हैं इसमें। तो हम कैसे लिखेंगे इसे, एफ को, एफ को हम लिखेंगे बी ई टी आर, तो ये हमारा बनेगा। एक बार आप इसे क्वेश्चन नंबर जो थर्ड का फोर्थ पार्ट है इसे सही समझ लें। ये लिखा हुआ है X X X X X such that X is a prime number which is divisor of sixty. तो प्राइम नंबर को विशेषकर ध्यान में रखेंगे, अदरवाइज क्वेश्चन हमारा गलत हो जाएगा। प्राइम नंबर मैंने बता दिया, वही तो वे नंबर होता है, प्राइम नंबर वे नंबर है जिसके केवल और केवल दो फैक्टर होते हैं, एक तो खुद होता है और एक वन होता है, ठीक है। जैसे कि अगर टू की बात करेंगे तो टू का जो फैक्टर है, टू किस किस से डिवाइड हो रहा, टू टू से डिवाइड हो जाएगा और वन से डिवाइड हो जाएगा, ठीक है। लेकिन जो फोर है डिवाइड हो रहा, वन से डिवाइड हो रहा, टू से डिवाइड हो रहा, फोर से डिवाइड हो रहा है, इसके कितने फैक्टर हैं, तीन फैक्टर हो गए। टू के टू फैक्टर हैं, एक तो खुद है, एक वन है, तो ये हमारा प्राइम नंबर है, ये प्राइम नंबर है, ये, ये प्राइम नंबर नहीं है, ठीक है। इसमें आप नोट कर सकते हैं। इसके बाद हम क्वेश्चन नंबर फोर करेंगे।
क्वेश्चन नंबर फोर करेंगे, इसमें लिखा है क्वेश्चन नंबर फोर में write the following set in the set builder form. तो हमें सेट बिल्डर फॉर्म में इसे लिखना है। देखेंगे फर्स्ट पार्ट का आंसर है, इसे सेट ए से डिनोट कर लेते हैं। ए इज इक्वल टू, ये क्या है, इसे लिख दें, अगर हम लिख दें, अब हम लिख देते हैं इसे three n such that n एक कंडीशन सेटिस्फाई करेगा। हम कह सकते हैं n is the multiple of three, n multiple of three भी है लेकिन कंडीशन भी सेटिस्फाई करेगा। ये हमारा हो जाएगा वन ग्रेटर देन और इक्वल एन है, ठीक है, लेस देन और फोर, इससे क्या है हमारा फोर, तो ये हमारा इस तरीके से हम लिख सकते हैं। देखेंगे अगर हम वन लिखेंगे तो थ्री आएगा, अगर एन की वैल्यू क्या लिखेंगे हम, अगर एन की वैल्यू टू लिखेंगे तो सिक्स आएगा, और एन की वैल्यू अगर हम टू लिखेंगे, थ्री लिखेंगे तो नाइन आएगा, एन की वैल्यू फोर लिखेंगे तो ट्वेल्व आएगा। तो हमारा एन में यहाँ एन को भी डिनोट कर देता हूँ। एन क्या है हमारा, एन भी तो एक नेचुरल नंबर है, ये भी तो लिखेंगे क्योंकि सपोज करो एन, हमें ये बताना पड़ेगा ना नेचुरल नंबर है इंटीजर को क्या कौन सा नंबर है, तो एन हमारा नेचुरल नंबर है। और सेकंड पार्ट देखेंगे जल्दी से, इसे बी से डिनोट कर लेते हैं। ये two four eight twelve thirty two, तो ये क्या लिख रहे हैं, ये क्या है, अगर मैं इसे इस तरीके से लिख दूँ टू की पावर एन सच दैट एन क्या है हमारा, एन हमारा एक नेचुरल नंबर है, लेकिन कैसा है, कितने तक है, ये हमें देखना है। तो वन से ग्रेटर होगा एन, देख लो टू की पावर वन रखूँगा तो टू आएगा, टू की पावर टू रखूँगा तो क्या आएगा, फोर आएगा, टू की पावर थ्री एट, टू की पावर फोर पे हमारा सिक्सटीन आएगा, टू की पावर फाइव पे थर्टी टू आएगा, ठीक है। तो हम इसे फाइव तक लिखेंगे, ये फाइव तक, क्योंकि अगर मैक्सिमम नंबर फाइव रखेंगे एन की जगह तो हमारा थर्टी टू आ जाएगा। ये भी हमारा एन एक नेचुरल नंबर होगा। इसके बाद हम थर्ड पार्ट देखेंगे बहुत जल्दी करके। ये लिखा five twenty five one twenty five six hundred twenty five, इसे भी लिखेंगे हम फाइव की पावर एन सच दैट, तो हमारा लिख देंगे कैसा बनेगा हमारा, इसे फाइव पावर एन है तो फाइव पावर फोर तक लिखेंगे, क्योंकि हम इसे वन लेस देन वन जो है ना हमारा ग्रेटर देन इक्वल टू किसके है वन के, और लेस देन और इक्वल किसके आएगा फोर के। देखो आप रख के देख सकते हैं एन बिलोंग टू एन। अगर मैं एन की वैल्यू यहाँ फोर रखूँगा तो क्या आएगा फाइव पावर फोर, इसे क्या लिखेंगे five multiple five multiple five multiple five, यानी फोर टाइम मल्टीपल, तो कितना हो जाएगा ट्वेंटी फाइव ट्वेंटी फाइव जा ट्वेंटी फाइव फाइव जा one twenty five one twenty five जा सिक्स हंड्रेड ट्वेंटी फाइव हो जाएगा। तो इस तरीके से हम इसे ऐसे डिनोट करेंगे। कहीं पर इसका आंसर कोई इस तरीके से भी लिख सकता है, हम ऐसे भी इसे लिख सकते हैं x is equal to three n है, एक्स इक्वल टू टू की पावर एन है, एक्स इक्वल टू फाइव की पावर एन है, ठीक है, ऐसे भी लिख सकते हैं। अब देखेंगे फोर्थ पार्ट।
फोर्थ पार्ट को हम डी से डिनोट कर लेते हैं। ये मत ये मत सोचना कि मैं सीक्वेंस में क्यों डिनोट कर रहा हूँ, आप प्रत्येक सेट को ऐसे डिनोट कर सकते हैं, कोई भी इस पर इफेक्ट नहीं पड़ेगा। बस ये ध्यान रखना है जो हम सेट को जो सिंबल है उसे कैपिटल लेटर से यूज करते हैं, जो एलिमेंट है उसको हम स्मॉल लेटर से यूज करते हैं, हमने ऑलरेडी लिखवा भी दिया है। तो डी की बात करेंगे, जो हमारा सॉरी फोर्थ पार्ट की देखेंगे तो फोर्थ पार्ट क्या लिखेंगे, एक्स इज इक्वल टू क्या है, मल्टीपल ऑफ टू, तो टू का मल्टीपल है हमारा एक्स देखेंगे, और ये क्या है, और इसे हम ये भी कह सकते हैं even, even positive integer, even positive integer भी है। टू एन सच दैट ऐसे भी लिख सकते हैं, एन, एन क्या है हमारा, N is a natural number, या इस तरीके से डिनोट कर देता हूँ, ये रहा एन नेचुरल नंबर है, ठीक है, ये हमने लिख दिया। इसके बाद में हम देखेंगे फोर्थ फाइव पार्ट, तो मैं हम क्वेश्चन फोर का फिफ्थ पार्ट करने जा रहे हैं, इसे यानी कि हम उसमें लिख रहे हैं सेट बिल्डर फॉर्म में, तो इसे लिख देंगे, कोई भी अगर हम डिनोट कर लेंगे किसी भी नंबर से वन फोर नाइन हंड्रेड, तो क्या लिख रहा है, ये स्क्वायर लिख रहा है। एक्स एक ऐसा नंबर है जिसका स्क्वायर इस तरीके से लिखेंगे सच दैट एन कहाँ तक है हमारा, वेरी करेगा वन से लेके टेन तक, और एन हमारा बिलोंग करेगा नेचुरल नंबर में। आप देख सकते हैं अगर मैं यहाँ एन की जगह वन रख रहा हूँ तो क्या आएगा वन, टू रखूँगा तो फोर आएगा, थ्री रखूँगा तो नाइन, ऐसे ही सीक्वेंस बढ़ते जा रही है। डॉट डॉट का मतलब है सीक्वेंस इस, इसी, इसी तरीके से इसी रूल्स को फॉलो करते हुए आगे बढ़ रही है। अभी हम देखेंगे अगर मैं की जगह टेन रखूँ तो क्या आएगा, टेन का स्क्वायर हंड्रेड आएगा। अब हम क्वेश्चन नंबर फाइव के मैं वन बाय वन करके पार्ट सोल्व करता रहूँगा। पर देखो ये कह रहा है list all the element of the follow of the following sets, ये इस तरीके से रखा, ये कौन सी फॉर्म दे रखे है, ये सेट बिल्डर फॉर्म में लिखे हुए सारे, तो हमें लिस्ट करना है, यानी कि हम किस में लिखेंगे, रोस्टर या टेबलर फॉर्म में लिखेंगे। ठीक है बच्चों, अब हम देखेंगे वन बाय वन करके यहाँ, और आप इसे नोट करते रहिएगा। ये देखो फर्स्ट पार्ट, तो ए को कैसे करेंगे हम लिख सकते हैं X, X is a odd natural number, तो इस तरीके से करेंगे one three five seven nine dot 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 dot, वो समझ जाते हैं फिर। ठीक है, फिर हम देखेंगे बी पार्ट, बी पार्ट कैसे लिखेंगे, बी पार्ट को सॉल्व करेंगे, लिखा हुआ X such that X is an integer और इस कंडीशन को सेटिस्फाई कर रहा है, माइनस वन अपॉइंट टू से ग्रेटर होना चाहिए एक्स और लेस देन होना चाहिए नाइन अपॉइंट टू। इसका मतलब क्या देखेंगे, इसे देखेंगे, अगर इसे लिखेंगे जीरो पॉइंट फाइव तो लिख रहा है बच्चों, माइनस माइनस जीरो पॉइंट फाइव, ये क्या लिख रहा फोर पॉइंट फाइव, तो हम क्या देखेंगे जीरो पॉइंट फाइव से क्या होना चाहिए हमारा, ग्रेटर होना चाहिए, और वो क्या होना चाहिए, इंटीजर भी होना चाहिए। ठीक है, तो क्या आएगा जीरो फिर हमारा वन टू थ्री और फोर ये बनेगा। इसके बाद हम देखेंगे थर्ड पार्ट को। अगर हम थर्ड पार्ट की बात करेंगे तो थर्ड पार्ट में लिखा हुआ C is equal to X such that X is an integer और इस कंडीशन को सेटिस्फाई करना चाहिए। तो हम देखेंगे क्या बनेगी कंडीशन से, क्या बनेगा सेट हमारा, देखेंगे हम। तो यह माइनस का अगर मैं टू रखूँ, माइनस टू का स्क्वायर क्या बनेगा, ये फोर है जो कि फोर क्या है, फोर के इक्वल है, यानी कि इसकी कंडीशन सेटिस्फाई कर रहा है इस वाले को। तो माइनस टू अगर मैं माइनस थ्री रखूँगा तो नाइन हो जाएगा, जो कि कंडीशन फेल हो जाएगी। ठीक है, माइनस टू हो जाएगा और हमारा फिर हो जाएगा वन माइनस का जीरो वन टू। ठीक है, इसके बाद हम देखते हैं फोर्थ पार्ट। फोर्थ पार्ट देखेंगे, इसे मैं रफ कर देता हूँ। थर्ड पार्ट भी हमने कर लिया है और देखेंगे fourth part. D is equal to X such that X is a letter in the word loyal. तो लॉयल में जो कितने वर्ड्स हैं इसका हम सेट बनाएंगे, तो इसे लिखेंगे D is equal to L O Y A L. तो हम दोबारा एल नहीं लिखेंगे क्योंकि रिपीटेशन से हमारा कोई भी इफेक्ट नहीं पड़ता, अगर लिख भी देंगे तब भी कोई दिक्कत नहीं है, तो एक बार ही लिखते हैं हम। इसके बाद में देखेंगे फिफ्थ पार्ट। आप ऐसे भी लिख सकते हैं, अगर आपने ऐसे लिख दिया एग्जाम में तब भी कोई आपका गलत नहीं होगा। कभी आप ये सोचें कि ऐसे लिखने से गलत तो नहीं होगा, ऐसे भी लिख सकते हो इसे, दोनों सेट सेम सेट हो जाएंगे। वी हमारा जो है देखने fifth part is equal to bracket X such that X is a month of we are having thirty one day. देखेंगे इसे कैसे करेंगे और याद कैसे करते हैं, ये भी आज तुम्हें दिखाएंगे। हम इस तरीके से हाथ को ऐसे करेंगे और हम काउंटिंग करेंगे जो हमारी उभरी गांठ है यहाँ से, जनवरी, फरवरी, मार्च, अप्रैल, मई, जून, जुलाई, फिर इधर से जुलाई के बाद अगस्त, सितंबर, अक्टूबर, नवंबर, दिसंबर। जो हमारी उभरी गांठ पर गांठ में जो महीनों के नाम आएंगे वे थर्टी वन के होंगे। तो इस तरीके से हम अगर एग्जाम में देखेंगे तो लिख भी सकते हैं काउंट करके। तो हम लिखेंगे जनवरी, शॉर्ट में लिख रहा हूँ, जनवरी, फरवरी के बाद मार्च, अप्रैल, फिर मई, जनवरी फरवरी मार्च अप्रैल मई, फिर जून जुलाई अगस्त सितंबर अक्टूबर नवंबर के बाद दिसंबर आएगा। इस शॉर्ट में लिख दिया मैंने, कुछ महीनों के नाम मैंने शॉर्ट में लिख दिए तो आपने नोट कर लेंगे। और इसका एक पार्ट रह रहा था अभी सोल्व करेंगे। ठीक है, अब हम इसे करेंगे क्वेश्चन नंबर 5 का 6 पार्ट। ये लिखा है F is equal to X such that X is a constant, X is a constant, constant लिखा है, ठीक है, कॉन्स्टेंट ये लिखा हुआ है F is equal to X such that X is a consonant in the English alphabet which precede K, K से पहले आने वाले जो हमारे कॉन्सोनेंट है वे लिखने हैं हमें। अब देखेंगे इसे सेट ए से डिनोट कर लेते हैं। ए, ए क्या है हमारा, ए वोवेल्स है, फिर बी सी डी ई हमारा वोवेल्स है, D E F G H I J K, K से पहला बताना, ये हो जाएगा हमारा, ठीक है ना। तो इसे इस तरीके से लिखेंगे। अब क्वेश्चन नंबर 6 देखेंगे, ये लिखा हुआ मैच द फॉलोइंग, हमें मैच करने हैं, यानी कि लेफ्ट को राइट से मैच करना, ये हमें देखना है। ये साइड लिखा हुआ 1 2 3 6, फिर लिखा हुआ है 2 3, ये लिखा हुआ है, फिर, फिर फोर्थ भी लिखा हुआ है, आपको दिख रहा होगा। फिर इसके बाद में हमने इधर लिखे हुए हैं ये, तो हमें देखना है, अब इसे मैच करना, इधर से पढ़ेंगे इधर मैच करेंगे, ये आसान रहेगा। X such that x is a prime number and a divisor of 6, मतलब क्या x प्राइम नंबर है और 6 का डिवाइजर है, तो कौन से ऐसे कौन सा सेट है ये, 2, हम सेकंड को मैच करेंगे ए से, ठीक है। आपको दिख रहा है कि दोनों प्राइम नंबर है, क्योंकि अब खुद मतलब फैक्टर क्या रखेंगे, दो फैक्टर रखेंगे, या तो खुद है फिर 1 है। इसके बाद में देखेंगे x such that x is an odd natural number less than 10, ठीक है। अब देखेंगे लिखा हुआ है लेस देन 10 से बात कर रहा हूँ, हम लेफ्ट में जाएंगे तो देखेंगे लेफ्ट में हमारा इसका आंसर मिलेगा। अब देखेंगे ये लिखा हुआ है, फिर देख, फिर एक बार फिर पढ़ देता हूँ, x is an odd natural number less than 10, तो हमारा देखेंगे जो फोर्थ पार्ट है, जो फोर्थ उसमें दे रखा है, ये इससे हमारा मैच कर जाएगा, ठीक है। इसके बाद देख लो, ये एक बार समझा रहा हूँ फिर से, ये लेस देन 10 से लेस देन है नेचुरल नंबर है, और क्या है ओड है, ओड नेचुरल नंबर। फिर ये देखो सी पार्ट इधर देखो राइट में, x such that x is an, x is a natural number and divisor of 6, क्या है हमारा एक्स नेचुरल नंबर है और 6 को डिवाइड, डिवाइड करेगा, यानी कि 6 का जो है डिवाइजर है। तो ऐसा हमारा इधर देखेंगे तो फर्स्ट है, ये मिलेगा हमारा फर्स्ट वाला थर्ड से मिलेगा।
इसका थोड़ा सा ध्यान रखेंगे एरो का। और हमारा एक पार्ट रहेगा डी, तो मैंने पार्ट उसी का बच जाएगा, लेकिन फिर भी एक बार समझा देता हूँ। लिखा हुआ X such that X is a letter of the word mathematics. तो मैथमेटिक्स के वर्ड से जो हमारा सेट बना हुआ है वो कौन सा है, इधर देखेंगे तो हमारा ये है मैथमेटिक्स से सेट बना है। हमने लिखा, आप कहेंगे सर इसमें तो वर्ड ज़्यादा लिख रहे हैं, इसमें कम लिख रहे हैं। तो हमने कहा कि जो हमारे जो नंबर हैं, नंबर रिपीट करना ज़रूरी नहीं है, और रिपीट कर दें तब भी हमारी कोई दिक्कत नहीं, इसलिए हम रिपीट नहीं करते हैं। सेट थोड़ा सा अच्छा लगता है। ये देखेंगे ये थर्ड वाला हमारा डी से मिल गया, ये थर्ड वाला हमारा डी से मिलेगा, ये रहा, ठीक है। इसी के साथ हमारी एक्सरसाइज 1.1 ख़त्म होती है और इसके बाद हम एक्सरसाइज 1.2 लेकर के आएंगे। और आप हमारे इस वीडियो को शेयर करते रहिएगा, अपने दोस्तों तक पहुंचाते रहिएगा, ज़्यादा से ज़्यादा बच्चे इस, इसका फ्री मतलब कि फ़ायदा उठा सकें। तो इसलिए आप हमारी वीडियो कंटिन्यू देखते रहिएगा और आप का जो आगामी परीक्षाएं हैं उनमें बहुत लाभदायक ये सिद्ध होंगे। और हम इस, इस तरह का इसमें क्वेश्चनों को समझाएंगे जो तुम्हारे एनडीए हैं या फिर अगर आप आईआईटी का एग्ज़ाम दे रहे हैं या फिर नेवी, नेवी एक्स वाई ग्रुप के जो एग्ज़ाम देंगे उनमें जो कौन किस तरह के क्वेश्चन आए आते हैं, हम इस चैप्टर को पढ़ाते हुए बताते रहेंगे आपको। इसी के साथ धन्यवाद।